नमस्कार, आप देख रहे हैं MoneyManch. दोस्तों, आज मैं फिर से हाजिर हूं एक बिल्कुल नई इन्वेस्टमेंट जानकारी के साथ। आज हम बात करेंगे SBI म्यूचुअल फंड की एक शानदार स्कीम के बारे में, जहां हम SIP के थ्रू हर महीने थोड़ा थोड़ा पैसा इन्वेस्ट करके एक बड़ा फंड तैयार कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम जानते हैं SBI म्यूचुअल फंड की इस स्कीम के बारे में और उसके बाद हम इसे कैलकुलेट भी करेंगे कि कैसे आप रोजाना पचास रुपये बचाकर दो दशमलव सात चार करोड़ रुपए तक का फंड तैयार कर सकते हैं। इस स्कीम का नाम है SBI Magnum mid cap fund direct plan. जैसा कि नाम से ही पता चल जाता है कि यह एक मिड कैप फंड है जो मिड साइज की कंपनियों के स्टॉक्स में पैसे इन्वेस्ट करता है। जब से ये स्कीम स्टार्ट हुई है, यानी जनवरी 2013 से लेकर अब तक, इस स्कीम ने काफी अच्छे रिटर्न्स दिए हैं। अगर किसी ने इस स्कीम में 10 साल पहले एक लाख रुपए लंपसम इन्वेस्ट किए थे तो वो आज 8 लाख हो गए हैं, यानी 10 साल में 8 गुना का रिटर्न। दोस्तों, अगर आप हर महीने थोड़ा थोड़ा पैसा इन्वेस्ट करके लॉन्ग टर्म में एक बड़ा फंड तैयार करने के बारे में सोच रहे हैं तो ये स्कीम आपके लिए एक अच्छा इन्वेस्टमेंट ऑप्शन हो सकती है। इस स्कीम में इन्वेस्ट करके आप किसी भी एफडी और आरडी से तीन गुना से ज्यादा रिटर्न पा सकते हैं। लेकिन दोस्तों, मिड कैप म्यूचुअल फंड्स में रिस्क बहुत ज्यादा होता है, इसलिए इन फंड्स में आपको अपनी रिस्क प्रोफाइल देखकर ही निवेश करना चाहिए। अगर मैं बात करूं SBI Magnum mid cap fund की होल्डिंग्स की, तो इस फंड की टॉप होल्डिंग्स है CRISIL, Schaeffler India, Tube Investments of India, Thermax Limited, Coromandel International, Carborundum Universal, Page Industries, Torrent Power, Sundaram Finance, the Indian Hotels Company आदि। यानी इस फंड ने इन कंपनीज के शेयर्स में अपना पैसा इन्वेस्ट किया हुआ है। दोस्तों, अगर हम इस स्कीम के रिटर्न की बात करें तो इस स्कीम का ऑल टाइम रिटर्न 19.69% का है। इस स्कीम का 10 साल का रिटर्न 23.11% का है और इस स्कीम का 5 साल का रिटर्न 18.77% का है। अगर हम पिछले तीन साल का रिटर्न देखें तो पिछले तीन साल में इस स्कीम ने 35.03% रिटर्न दिया है और पिछले एक साल की बात करें तो इस फंड ने रिटर्न दिया है 19.09% का। इस फंड में मिनिमम इन्वेस्टमेंट SIP के जरिए पाँच सौ रुपये और लंपसम पाँच हजार रुपये कर सकते हैं, यानी आप इस स्कीम में पाँच सौ रुपये के छोटे से अमाउंट से इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। मैक्सिमम की कोई लिमिट नहीं है, आप जितना चाहे उतना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। इस फंड का एनएवी अभी एक सौ अठासी दशमलव पाँच एक रुपये चल रहा है। इस स्कीम का फंड साइज ग्यारह हजार आठ सौ नौ करोड़ रुपए का है, यानी इतने पैसे लोगों ने इस फंड में निवेश किए हुए हैं।
इसका एक्सपेंस रेशियो है शून्य दशमलव नौ एक प्रतिशत का। ये तो बात हुई इस स्कीम की डिटेल्स की। आगे इस वीडियो में हम कैलकुलेट करके देखते हैं कि अगर आप इस स्कीम में एक साथ एक लाख रुपए लंपसम इन्वेस्ट करते हैं तो आपका पैसा कितने साल में कितना हो जाएगा। या फिर अगर आप इस स्कीम में पचास रुपए रोजाना यानी पंद्रह सौ रुपये महीना से SIP शुरू करते हैं तो आपको कितने साल में कितना पैसा मिलेगा। दोस्तों, सबसे पहले हम एक लाख रुपए की लंपसम इन्वेस्टमेंट को कैलकुलेट कर लेते हैं। यहाँ पर हमने रिटर्न माना है उन्नीस प्रतिशत का, जो कि इस स्कीम का ऑल टाइम रिटर्न है। दोस्तों, यहाँ पर आपको एक बात याद रखनी चाहिए कि म्यूचुअल फंड में रिटर्न्स की कोई गारंटी नहीं होती है। यहाँ पर हम उन्नीस प्रतिशत का रिटर्न सिर्फ कैलकुलेशंस के लिए मानकर चल रहे हैं और आने वाले टाइम में ये उन्नीस प्रतिशत से कम या ज़्यादा हो सकता है। अगर आप इस पैसे को पाँच साल के लिए इन्वेस्ट करते हैं और इस पर रिटर्न मिल जाता है उन्नीस प्रतिशत का, तो यहाँ पर आपको जो रिटर्न मिलेगा वो होगा एक लाख अड़तीस हजार छह सौ पैंतीस रुपये का। एक लाख रुपए जो आपने इन्वेस्ट किए हैं उन्हें मिला के आपको जो टोटल पैसे मिलेंगे वो दो लाख अड़तीस हजार छह सौ पैंतीस रुपये होंगे। अगर आप इस पैसे को दस साल के लिए इन्वेस्ट करते हैं और इस पर रिटर्न मिल जाता है उन्नीस प्रतिशत का, तो यहाँ पर आपको जो रिटर्न मिलेगा वो होगा चार लाख उनहत्तर हजार चार सौ अड़सठ रुपये का। एक लाख रुपए जो आपने इन्वेस्ट किए हैं उन्हें मिला के आपको जो टोटल पैसे मिलेंगे वो पाँच लाख उनहत्तर हजार चार सौ अड़सठ रुपये होंगे। अगर आप इस पैसे को 20 साल के लिए इन्वेस्ट करते हैं और इस पर रिटर्न मिल जाता है 19 प्रतिशत का, तो यहाँ पर आपको जो रिटर्न मिलेगा वो होगा इकतीस लाख बयालीस हजार नौ सौ बयालीस रुपये का। एक लाख रुपए जो आपने इन्वेस्ट किए हैं उन्हें मिला के आपको जो टोटल पैसे मिलेंगे वो बत्तीस लाख बयालीस हजार नौ सौ बयालीस रुपये होंगे। अगर आप इस पैसे को 30 साल के लिए इन्वेस्ट करते हैं और इस पर रिटर्न मिल जाता है 19 प्रतिशत का, तो यहाँ पर आपको जो रिटर्न मिलेगा वो होगा एक दशमलव आठ चार करोड़ रुपए का। एक लाख रुपए जो आपने इन्वेस्ट किए हैं उन्हें मिला के आपको जो टोटल पैसे मिलेंगे वो एक दशमलव आठ पाँच करोड़ रुपए होंगे। इस प्रकार आप इस स्कीम के अंदर एक साथ एक लाख रुपए इन्वेस्ट करके तीस साल में एक दशमलव आठ पाँच करोड़ रुपए तक का फंड तैयार कर सकते हैं। दोस्तों, अब हम कैलकुलेट करके देखते हैं कि अगर आप इस स्कीम में रोजाना पचास रुपये बचाकर यानी पंद्रह सौ रुपये महीना से SIP शुरू करते हैं तो आपको कितने साल में कितना पैसा मिलेगा। यहाँ पर हमने रिटर्न एक्सपेक्ट किया है उन्नीस प्रतिशत का, जो कि इस स्कीम का ऑल टाइम रिटर्न है। अगर आप इस SIP को पाँच साल जारी रखते हैं और इस पर रिटर्न मिल जाता है उन्नीस प्रतिशत का, तो यहाँ पर आपको जो रिटर्न मिलेगा वो होगा साठ हजार सात सौ उनसठ रुपये का। नब्बे हजार रुपये आप इसके अंदर इन्वेस्ट करेंगे और टोटल वैल्यू जो होगी वो एक लाख पचास हजार सात सौ उनसठ रुपये की होगी।
अगर आप इस SIP को 10 साल जारी रखते हैं और इस पर रिटर्न मिल जाता है 19 प्रतिशत का, तो यहाँ पर आपको जो रिटर्न मिलेगा वो होगा तीन लाख सत्तावन हजार छह सौ छियासी रुपये का। एक लाख अस्सी हजार रुपये आप इसके अंदर इन्वेस्ट करेंगे और टोटल वैल्यू जो होगी वो पाँच लाख सैंतीस हजार छह सौ छियासी रुपये की होगी। अगर आप इस SIP को 20 साल जारी रखते हैं और इस पर रिटर्न मिल जाता है 19 प्रतिशत का, तो यहाँ पर आपको जो रिटर्न मिलेगा वो होगा सैंतीस लाख उन्नीस हजार चार सौ छियासी रुपये का। तीन लाख साठ हजार रुपये आप इसके अंदर इन्वेस्ट करेंगे और टोटल वैल्यू जो होगी वो चालीस लाख उन्यासी हजार चार सौ छियासी रुपये की होगी। अगर आप इस SIP को 25 साल जारी रखते हैं और इस पर रिटर्न मिल जाता है 19 प्रतिशत का, तो यहाँ पर आपको जो रिटर्न मिलेगा वो होगा एक दशमलव शून्य दो करोड़ रुपए का। चार लाख पचास हजार रुपये आप इसके अंदर इन्वेस्ट करेंगे और टोटल वैल्यू जो होगी वो एक दशमलव शून्य छह करोड़ रुपए की होगी। अगर आप इस SIP को 30 साल जारी रखते हैं और इस पर रिटर्न मिल जाता है 19 प्रतिशत का, तो यहाँ पर आपको जो रिटर्न मिलेगा वो होगा दो दशमलव छह नौ करोड़ रुपए का। पाँच लाख चालीस हजार रुपये आप इसके अंदर इन्वेस्ट करेंगे और टोटल वैल्यू जो होगी वो दो दशमलव सात चार करोड़ रुपए की होगी। इस प्रकार आप इस स्कीम के अंदर रोजाना पचास रुपये बचाकर यानी पंद्रह सौ रुपये महीना से SIP शुरू करके तीस साल में पाँच लाख चालीस हजार रुपये जमा करके दो दशमलव सात चार करोड़ रुपए तक का फंड तैयार कर सकते हैं। दोस्तों, आप अपने इन्वेस्टमेंट होराइजन के हिसाब से इस टाइम पीरियड को कम या ज़्यादा करके इसे अपने आप कैलकुलेट करके देख सकते हैं। SIP कैलकुलेटर का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों, यह इस फंड में निवेश की सलाह नहीं है। म्यूचुअल फंड में निवेश बाजार के जोखिमों के अधीन है, इसलिए निवेश से पहले अपने एडवाइजर से परामर्श कर ले। अगर हम कुछ और मिड कैप म्यूचुअल फंड्स की बात करें तो वो है Axis mid cap fund, Kotak emerging equity fund, Quant mid cap fund, PGIM India mid cap opportunities fund, Motilal Oswal mid cap fund आदि। ये सारे मिड कैप फंड्स भी काफी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। तो आपको ये प्लान कैसा लगा और इसमें इन्वेस्टमेंट के बारे में आपकी क्या राय है, इसके बारे में हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा आप कौन से म्यूचुअल फंड्स के बारे में वीडियो देखना चाहते हैं वो भी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। दोस्तों, म्यूचुअल फंड में निवेश करने के तीन तरीके होते हैं। पहला फंड कंपनी की वेबसाइट, दूसरा ब्रोकर के थ्रू और तीसरा घर बैठे मोबाइल ऐप के द्वारा। अगर आप मोबाइल ऐप के जरिए निवेश करना चाहते हैं तो अपस्टॉक्स का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, उस पर क्लिक करके आप अपना डीमेट अकाउंट ओपन करके डायरेक्ट इन्वेस्ट कर सकते हैं। धन्यवाद।